जयपुर के विभिन्न चिकित्सालयों में कार्यरत नर्सिंग कर्मचारियों द्वारा रक्षाबंधन उत्सव सेवा सदन में मनाया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य प्रवक्ता के रूप में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रांतीय पर्यावरण प्रमुख अशोक शर्मा, साथ ही कार्यक्रम के विशिष्ट अतिथि एसएमएस मेडिकल कॉलेज के assistant professor doctor Ramdayal Sahu थे। कार्यक्रम के सभी नर्सिंग कर्मचारियों द्वारा एक दूसरे को Raksha Sutra बांधे गए। वह खुद की रक्षा, शास्त्रों की रक्षा, धर्म की रक्षा, राष्ट्र की रक्षा के साथ पर्यावरण की रक्षा का संकल्प भी लिया गया एवं पर्यावरण की रक्षा के लिए परिसर में ही स्थित पेड़ पौधों को Raksha Sutra बांधे गए।
वृक्ष लगाते हैं तो सबसे पहले धरती माता से क्षमा याचना करते हैं। ओम उद्गने अभ्युक्षम अभ्युक्षम अभ्युक्षम। हे धरती माता, हमको क्षमा करो, हम आप पे फावड़ा चला रहे हैं, आपको अवश्य ही कष्ट हो रहा है, लेकिन माँ यह आपका आभूषण है जो आपको निर्मलता, शीतलता और सुंदरता प्रदान करेगा, इसलिए आप हमें क्षमा करें। फिर हम पेड़ का मन बनाते हैं, जैसे बेटी को ससुराल भेजते हैं या बेटे का विवाह करते हैं तो बेटे का मन बनाते हैं, वैसे ही पेड़ का मन बनाते हैं। मूलतो ब्रह्म रूपाय मध्ययो विष्णु रूपणे अग्रतः शिव रूपाय वृक्ष राजाय ते नमः। हे वृक्ष राजा, आप तीन त्रिलोकी के नाथ हैं। आपके मूल में ब्रह्मा का वास है, आपके मध्य में विष्णु का वास है और आपके अग्रभाग में शिव का वास है। आपका जन्म विश्व कल्याण के लिए हुआ है, तीन त्रिलोकी के नाथ। लेकिन तीन त्रिलोकी के नाथ ध्यान रखो, जैसे आत्मा बिना शरीर के काम नहीं कर सकती, वो भूत कहलाती है, उसी प्रकार से जब तक आप धरती माता की कोख में विराजमान नहीं होगे, आप विश्व का कल्याण नहीं कर सकते मेरे तीन त्रिलोकी के नाथ। इसलिए आपसे निवेदन है, आग्रह है, आपसे विनती है कि आप धरती माता की कोख में स्थापित होकर के विश्व का कल्याण करें और ऑक्सीजन का भंडार करें। बोलो वृक्ष देवता महाराज की जय। फिर हम वृक्ष देवता से मांगते हैं, आयु प्रजा धनम धान्यम सौभाग्यम सर्व संपदाम देही देव महावृक्ष त्वाम अहम शरणम गतम। सब बोलिए, हे वृक्ष देवता, मैं आपकी शरण में आया हूं, आप मेरी आयु, बुद्धि, धन, धान्य और सब प्रकार की संपदा में वृद्धि करें
हे वृक्ष देवता, मैं आपकी शरण में आया हूँ। आप मेरी आयु, बुद्धि, धन, धान्य और सब प्रकार की संपदा में वृद्धि करें।
बोलो वृक्ष देवता महाराज की फिर हम वृक्ष देवता के गुणगान करते हैं और वो गुणगान अलग-अलग गीतों के माध्यम से करते हैं।
जय।
कैसे करते हैं? वृक्ष गुण गाने वाला पार होगा रे, वृक्ष की शरण में उद्धार होगा रे।
वृक्ष गुण गाने वाला पार होगा रे, वृक्ष की शरण में उद्धार होगा रे, वृक्ष की शरण में उद्धार होगा। तो हम वृक्ष देवता का गान करते हैं। फिर हम वृक्ष देवता के बारे में विभिन्न प्रकार की सुंदरकांड करते हैं। और वो सुंदरकांड कैसे करते हैं? आयु विद्या बुद्धि पावे ओ, जो पीपल का वृक्ष लगाए राम सिया राम सिया राम जय जय। फिर हम वृक्षों से बातें करते हैं। बातें कैसे करते हैं? वृक्ष भी हम बोलते तो अहम ब्रह्मास्मि सर्वत्र ब्रह्म है, लेकिन इनमें भी तो ब्रह्म है, ब्रह्मा का वास है। ये भी तो तीन त्रिलोकी के नाथ कभी बातें करते होगे आप। सिरस को पेड़ हो के घणो इतरावे, सिरस को पेड़ हो के घणो इतरावे, कोई आमा को जो हो तो, कोई आमा को जो हो तो, कोई जामुन को जो हो तो, कोई जामुन को जो हो तो, जाने काई कर तो, काई कर तो, सिरस को पेड़ हो के घणो इतरावे, सिरस को पेड़ हो के। तो फिर हम सबको पेड़ लगाते हैं। चाल भाया आपा चाला अयोध्या शहर में, चाल भाया आपा चाला अयोध्या शहर में। तो अयोध्या शहर में क्या करेंगे? भगवान राम किसके रूप हैं? विष्णु के रूप हैं। और विष्णु किस में वास करते हैं? पीपल में वास करते हैं। और भगवान कृष्ण कहते हैं मैं तो वृक्षों में पीपल हूं, इसलिए भगवान की पूजा क्या हो गई? विष्णु की पूजा, राम की पूजा किस में हो गई? वृक्ष में हो गया। इसलिए बोला चाल भाया आपा चाला अयोध्या शहर में, चाल भाया आपा चाला अयोध्या शहर में, बीजा पीपल को पेड़ लगावा रे सावन में, बीजा पीपल को पेड़ लगावा रे सावन में। तो फिर हम सबको आह्वान करते हैं, थे जहां जहां भी जाओ बरगद पीपल लगाओ, थे जहां
जहां भी जाओ
बरगद पीपल लगाओ, धरती न स्वर्ग बनाओ जी, धरती न स्वर्ग बनाओ जी, थे बड़ पीपल लगाओ, धरती न स्वर्ग बनाओ जी, धरती न स्वर्ग बनाओ जी, थे बड़ पीपल लगाओ। या परम प्रभु की सेवा या जीव मात्र की सेवा, या परम प्रभु की सेवा या जीव मात्र की सेवा, या ही मानव सेवा है जी, या ही मानव सेवा है जी, थे नारायण बन जाओ। या ही मानव सेवा है जी, थे नारायण बन जाओ। थे नारायण बन जाओ, थे नारायण बन जाओ, थे नारायण बन जाओ, थे नारायण बन जाओ। तो ये है, हम आह्वान करते हैं। फिर हम क्या करते हैं, लास्ट में मैं एक एक झलक दे रहा हूं आपको, क्योंकि गीत तो बहुत बड़े बड़े हैं, एक एक गीत 20-20 मिनट का, लेकिन एक एक गीत की झलक दे रहा हूं। फिर हम वृक्ष की शरण में आते हैं, क्योंकि भगवान कृष्ण ने कहा पीपल में मैं वृक्ष हूँ, मेरी शरण में आजा, मैं तेरा कल्याण करूंगा। तो भगवान प्राइम मिनिस्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, आपका कोई ट्रांसफर होता है तो आपको कोई नरेंद्र मोदी और सीएम के पास जाने की जरूरत नहीं, वहाँ कोई व्यक्ति है वो ऑटोमेटिक ही आपकी रिक्वेस्ट पहुंचा देगा, आपका काम ऑटोमेटिक ही हो जाएगा। वैसे ही आप आर यू एच एस में है, कोई मेरा मित्र आता है, कोई काम है, तो मुझे वहाँ आने की जरूरत कहाँ, मैं बहन जी को वंदना जी को फ़ोन कर दूंगा, हमारा कार्यकर्ता है, थोड़ा ध्यान रखना। तो वैसे ही आपको राम के पास, कृष्ण के पास जाने की जरूरत कहाँ है, उन्होंने तो कह रखा है मेरे एजेंट है सब, तो इसलिए सबको बोलना है केवल आधा पंद्रह सेकंड। वो मंत्र है श्री वृक्षम शरणम मम, श्री वृक्षम श्री वृक्षम शरणम मम, श्री वृक्षम शरणम मम, बोलो श्री वृक्षम शरणम मम, श्री वृक्षम शरणम मम, श्री वृक्षम शरणम मम, श्री वृक्षम। इसके बाद में आरती होती है। आरती का केवल एक लाइन दो लाइन अपन बोलेंगे, फिर अपन जाएंगे। ओम जय जय वृक्ष देवा, स्वामी जय जय वृक्ष देवा, मधुर मधुर फल दाता, मधुर मधुर फल दाता, शीतल छाम दाता, ओम जय जय वृक्ष देवा। बोलो वृक्ष देवता महाराज की। शिव समान, फिर मंगलाचरण होता है, जैसे अपन बाकी आरती के बाद होता है, शिव समान है वृक्ष भी, करे गरल का पान, इनको भी नित सींचिए जो चाहे कल्याण, पेड़ जगत में कर रहे शिव जी जैसे काम, खुदा तप को सहन करे हरते रोग तमाम। बोलो वृक्ष देवता महाराज की जय। चलिए अब सब वृक्ष देवता के रक्षा सूत्र बांधिए। ये तुलसी महागौरी का वृक्ष है, हमारी जो आठवीं देवी है महागौरी, उसका वृक्ष है तुलसी।